आज हम बनाएँगे मक्के की रोटी। बहुत इजी है इसे बनाना। जब आप इसे देख लोगे तो आप खुद बनाओगे ऐसे। बहुत ज़्यादा इजी। दो कटोरी मैंने लिया है मक्के का आटा। इसके लिए जो पानी लेंगे वो हम गर्म लेंगे। जब हम इसका डो गर्म पानी से बनाते हैं तो बहुत सॉफ्ट और बहुत मीठा आटा हो जाता है क्योंकि ये आधा कुक हो जाता है इससे। इसकी जो रोटी बनती है वो भी बहुत मीठी बनती है। और आटे का जो है बिल्कुल हमें ऐसे ही गूंदना है मसल के। और इसका जो डो बनाएँगे हम बहुत सॉफ्ट बनाएँगे। हार्ड बनाएँगे तो क्रैक आएगा रोटी में। हार्ड नहीं बनाना है, सॉफ्ट बनाना है। देखिए बिल्कुल ऐसे सॉफ्ट आटा है। इसके पेड़े बना लेने हैं। एक हम पन्नी लेंगे जो साड़ी में ऐसे करके पन्नी आती है, वाली मैंने पन्नी ली है और एक तरफ़ उसके तेल लगा दिया है मैंने। जो पेड़ा बनाया है आटे का, उसको लगा दूँगी। हाथ में जो है मैंने पानी के हाथ लगाए हैं और इसको हम
बिल्कुल हमें ऐसे ही बनाना है इसको। हाथों से थोड़ा टैप करना है और फिर घुमा देना है।
ना कहीं से मोटी पतली, कहीं से ऐसा कुछ नहीं होगा। बिल्कुल एक सी रोटी हमारी बन के तैयार होगी और हम गरम तवे पे इसे डाल देंगे। इसे देखिए मैंने पलट दिया। ये दोनों तरफ़ से पक गया है तो अब मैं इसे सेक लूँगी इसको। जो सेकेंगे हम बहुत सिम गैस पे सेकेंगे इसे। जितनी अच्छी सीखेगी तो ये उतनी अच्छी मीठी बनेगी रोटी।
दोनों तरफ़ से इसे हम अच्छे से सेक लेंगे इसे। ये दोनों तरफ़ से मैंने अच्छे से सेक लिया इसे, क्योंकि जितनी अच्छे से सिकेगी ये रोटी उतनी ही मीठी बनेगी। मक्के की रोटी हम सर्व करते हैं सरसों के साग के साथ। ये देखें, इसे मैंने मक्खन लगा दिया है। मक्खन, घी कुछ भी लगाया आप रोटी में, बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। आपको अगर ये वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब।